खुद मुश्किल में होकर भी दूसरों की मदद करना एक महान व्यक्तितों की निशानी है किसी बेसहरा का सहरा बनना, किसी के दुख की दवा बनना और समर्पन का पूंज बनना ऐसा सोभागे किसी किसी के हिस्से ही आता है और ऐसे ही त्याग और सेवा की भावना रखते थे भगत पूरण सिंग भगत पूरण सिंग का जन्म 4 जून 1904 को लुधियाना के गाउं राजेबाल में हुआ था बच्पन में उनको रामजी दास के नाम से बुलाया जाता था लेकिन कुछ समय के बाद उन्होंने सिख धर्म अपनाया और रामजी दास से वे पूरण सिंग बने भगत पूरण जी के पिता के दिहांत के बाद उनका पालन पोशन उनकी माता जी ने बड़ी मेहनत से किया उनकी माता का सपना था कि वे एक सरकारी नौकरी करे लेकिन भगत पूरण सिंग इसके विपरीत थे उनका मन मानवता की सेवा करने में ही लगता था और अपने इसी मानवता की सेवा को उन्होंने अपना कर्म और धर्म बना लिया गरीबों और जरूरत मंदों की सेवा करना उनके मन को एक अद्भुत शांती और खुशी देता था जरूरत मंदों की मदद करने के लिए भगत पूरण सिंग गली-गली जाकर चंदा इकठा करते बीमार और बेसहारा लोगों को अपना परिवार मानते उनके इलाज और खाने की हर सुबिधा मुहया करवाने के लिए खुद ही परिश्रम भी करते थे कई साल बीद जाने के बाद सन 1958 में उन्हें अमरित्सर में एक स्थान मिला जिसको उन्होंने आसाहाए, गरीबों, बीमारों और जरूरत बंदों के रहने के लिए आश्रयस्थल बना दिया जिसका नाम था All India Pingal Wada Society बाद में इसके कार्याले और शाखाएं अलग-अलग शहरों में खोली गई भगत जी दूर दर्शी और कुदरत प्रेमी भी थी उन्होंने वातावरण को सुरक्षित रखने के लिए लोगों को प्रेरित भी किया उन्होंने वातावरण और समाजिक जीवन के उपर लोगों को जागरोग करने के लिए कई किताबें भी लिखी आज भगत जी के इसी घर में हजारों की गिंती में असहाय और हैंडिकैप्ट लोग रहते हैं और अपना इलाज करवाते हैं आज हमें उनके स्वच दरपन जैसे जीवन से प्रेर्णा लेने की जरूरत है कभी किसी के साथ कोई वैर नहीं हमेशा हमारे हाथ अगर उठे तो वो दूसरों की सेवा के लिए ही उठे ऐसी सोच हम सब को अपने जीवन में विक्सित कर लेनी चाहिए साथ ही हमें मानव धर्म, सरवश्रिष्ट धर्म की धार्णा अपने अंदर समावेश करनी होगी आज समस्त आयमसी परिवार, त्याग और सेवा के पुंझ कहे जाने वाले भगत पुरण सिंग के जन्म दिवस पर उन्हें कोटी-कोटी नमन करता है जिन लोगों ने आयमसी बिजनस पेज को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कृपिया हमें सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले